नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका fantastic nifty चैनल पे। दोस्तों अभी textile sector में कितनी तेजी है मैंने बहुत बार काफी सारे अलग-अलग वीडियोस में आपको बताया है। आज इस video में उसी के बारे में दोबारा से बात करूंगा। राइट now दो textile stocks के बारे में आपसे बात करूंगा जो मुझे लगता है बहुत अच्छा चल रहा है, जबरदस्त चार्ट का सिग्नल है, बहुत जल्द लाइफ हाई का ब्रेकआउट भी होने वाला है और ये stocks लंबा दौड़ने लगेगा। तो video को पूरा देखिए, two best stocks to buy from the textile sector. Video को एंड तक देखिए, आपके लिए जबरदस्त पोजीशन बनाने वाली दो stocks. आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा कि अगर आपको daily intraday call, BTST call, positional call चाहिए तो आप हमारे पेड मेंबरशिप को एक बार ट्राई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, only one sixty rupees per month. रोजाना आपको दमदार रिसर्च किए हुए इंट्राडे बीटीएसटी पोजिशनल कॉल्स में देता हूं। डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए। और अगर आपको खुद से technical analysis सीखना है, चार्ट रीडिंग करना है, जानना है technical analysis के बारे में, तो हमारा कोर्स आपके लिए है, India cheapest technical analysis course. Description को चेक कीजिए, कैसे खरीदेंगे सारा डिटेल्स मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, इन दोनों stocks के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अंबिका कॉटन मिल्स के बारे में। नाम में ही काम छुपा है, कॉटन का काम है और उनके कॉटन मिल्स है, तो प्योरली टेक्सटाइल की कंपनी है। एक चीज जो मुझे खास पसंद आता है कि लगभग हजार करोड़ की कंपनी है, लेकिन कर्जा बिल्कुल नहीं है, सिर्फ दस लाख का कर्जा, ऑलमोस्ट डेट फ्री स्टॉक आप मान के चल सकते हैं अंबिका कॉटन मिल्स को। बहुत ही बेहतरीन लगता है। आप इनके आरओसी, आरओई दोनों को देखिए, जबरदस्त है, फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। चार्ट में आपको आगे समझाऊंगा, इनके प्रदर्शन बहुत अच्छे हैं और इस क्वार्टर का रिजल्ट जब निकलेगा क्वार्टर टू, तब आप देखिएगा कि कंपनी ने एकदम ताबड़तोड़ बहुत ही रॉक सॉलिड परफॉर्मेंस दिया होगा। आप देख लीजिएगा इनके प्रदर्शन देखिए, थर्टी परसेंट के आसपास मार्जिन, क्वार्टर टू में ऐसे ही जबरदस्त मार्जिन बरकरार रखने की पूरी पूरी उम्मीद है। अंबिका कॉटन मिल्स, इनके प्रोडक्ट्स मुझे दिखाने की जरूरत नहीं है, इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, हंड्रेड परसेंट कॉटन यार्न ये सब बनाते हैं। तो आप इनके वेबसाइट में जाके डिटेल्स हासिल कर सकते हैं। एक खबर है इसके बारे में, वो भी देख लीजिए। Big setback to China and Korea. वो क्यों? क्योंकि एक एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाया गया है सोडियम हाइड्रोसल्फाइट, ठीक है, सोडियम हाइड्रोसल्फाइट के ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी। ये केमिकल जो है टेक्सटाइल और पेपर इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया जाता है ट्रीटमेंट के लिए, मतलब ये केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है। और इसी के चलते दोस्तों अंबिका कॉटन या फिर कॉटन के जितने भी stocks हैं उनको डेफिनेटली शॉर्ट टर्म के लिए नहीं, मीडियम टू लॉन्ग टर्म का फायदा इससे मिलेगा। सरकार ने तो अभी PLI and anti dumping schemes की बाढ़ लगा दी है, बहुत अच्छी बात है इंडियन गवर्नमेंट के लिए और इंडियन कंपनीज के लिए, तो ये काफी अच्छा चीज है। एक, अ, हमें एंटी डंपिंग ड्यूटी देखने को मिल रहा है सोडियम हाइड्रोसल्फाइड। तो ये सारा चीज खबर जो है अंबिका कॉटन के फेवर में काम करेगा। चार्ट क्या काम कर रहा है, क्या सिग्नल दिखा रहा है, वो भी जल्दी से दिखाना चाहूंगा। तो आपके सामने अंबिका कॉटन मिल्स का आठ साल का वीकली चार्ट। इमीडिएट बेसिस पे अगर आप चार्ट रीडिंग नहीं भी करना जानते हैं तो आप देख सकते हैं कि दो टॉप लग चुका है, दो टॉप। एक बार देखिए स्टॉक एक बार यहां पे आया था, ये है लगभग 2016, उसके बाद गिरते गिरते अभी 2021, पांच साल बाद इस स्टॉक ने दोबारा से इसी लेवल पे आके रुका है। 1680, 1700 रुपए के आसपास ब्रेकआउट कहलाएगा जब इस लेवल को तोड़ के ऊपर क्लोज देगा, अराउंड 1700 रुपीस का ब्रेकआउट। जब ये ब्रेकआउट होगा तब आप इसमें जरूर एंट्री कीजिए। अगर आपके पास अभी से है ये स्टॉक तो बेझिझक होल्ड कीजिए, चिंता वाली कोई भी बात नहीं है। अंबिका कॉटन मिल्स बहुत अच्छा लग रहा है। इसका टारगेट क्या हो सकता है, ब्रेकआउट के बाद टारगेट क्या हो सकता है, वो मैं आपको फिबोनाची एक्सटेंशन के माध्यम से दिखाना चाहता हूं। तो टारगेट की तरफ आगे बढ़ते हैं और आपके सामने आ चुका है अंबिका कॉटन मिल का वीकली चार्ट। मैं यहाँ पे फिबोनाची एक्सटेंशन टूल ड्रॉ करता हूं। ये है फिबोनाची, मैंने ड्रॉ कर दिया। ऊपर की तरफ टारगेट को देखिए क्या आता है, 2394, यानी 2400 रुपए का टारगेट निकल करके आ रहा है। 1.6 का एक्सटेंशन, फिबोनाची 1.6 लेवल 2400 रुपीस का निकल के आके आ रहा है। अगर 1700 रुपए को क्रॉस किया तो 2400 रुपीस का टारगेट अंबिका कॉटन मिल्स में आपको देखने को मिल सकता है। तो ये है दोस्तों textile सेक्टर का पहला स्टॉक, आपकी नजर में जरूर से होना चाहिए। पहला स्टॉक पसंद आया है तो प्लीज लाइक कीजिएगा और रिक्वेस्ट है, चैनल को रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करके video देखिए, बहुत फायदा होता है। बढ़ते हैं दूसरे स्टॉक की तरफ, पूरा समझिएगा इसे। दूसरा स्टॉक है इंडो काउंट इंडस्ट्रीज। बहुत ज्यादा न्यूज में नहीं रहता है, बहुत ज्यादा लोग इसे फोकस भी नहीं करते हैं, लेकिन फंडामेंटली जबरदस्त कंपनी है। Pillow, sleeping bags, bedding sheets, ये सब कुछ बनाता है। पांच हजार करोड़ का एक midcap stock है, 500 करोड़ का कर्जा, तो कर्जे का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा नहीं है, फंडामेंटली स्ट्रांग है। चार्ट आपको बाद में दिखाऊंगा और यहां पे आप नोटिस करिए इनके प्रदर्शन कितना जबरदस्त ये प्रदर्शन कर रहा है। 23% का मार्जिन इन्होंने पिछले क्वार्टर को कमाया है, जबरदस्त है। तो इंडो काउंट के वेबसाइट पे आप जा सकते हैं, bedsheet, fashion bedding, utility bedding, तो ये भी बिल्कुल लाइफस्टाइल एंड, एंड टेक्सटाइल दोनों ही सेक्टर से बिलोंग करता है, तो ये भी आप जरूर से फोकस में रख सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं textile stocks को एक पीएलआई स्कीम दिया गया है दस हजार 600 करोड़ का। मैंने कुछ दिन पहले ही इसके बारे में आपको बताया था। तो जितने भी textile stock है जैसे इंडो काउंट, इनको भी डेफिनेटली फायदा होगा। साथ में आप देखिए इंडो काउंट के अपग्रेड भी कर दिए गए हैं। केयर रेटिंग्स इंडो काउंट के अपग्रेड किए हैं, क्रेडिट फैसिलिटीज उनका अपग्रेड किया है A one plus, A one plus का रेटिंग है इंडो काउंट को। तो सारे में ही दोस्तों ये अच्छा लग रहा है, लेकिन चार्ट क्या कहता है वो भी देख लीजिए। आपके सामने वीकली चार्ट आ चुका है, आपको इमीडिएटली दिख रहा है कि वीकली चार्ट में ब्रेकआउट हो चुका है। यहां पे कहीं, ये भी 2016 है, यहां से गिरावट शुरू हुई थी, 5 साल बाद आके ब्रेकआउट होके रिट्रेसमेंट करके दोबारा से ऊपर जाना शुरू कर दिया है। जबरदस्त तरीके से आगे बढ़ रहा है Indo count with life high breakout. अब इसको भी दोस्तों मैं फिबोनाची एक्सटेंशन से आपको समझाना चाहूंगा कि क्या हो सकता है इंडो काउंट के एक्सटेंशन के लेवल्स, यानी इंडो काउंट के टारगेट्स। तो सीधा यहाँ पे मंथली चार्ट देख लेते हैं। तो इंडो काउंट के मंथली चार्ट आपके सामने आ चुका है। अब मैं यहाँ पे एक फिबोनाची ड्रॉ कर लेता हूँ। यहाँ पे यहाँ तक मैं फिबोनाची आपके लिए ड्रॉ कर लिया। ब्रेकआउट तो हो चुका है, एब्सोल्युटली करंट लेवल पे खरीदारी कर सकते हैं। पहला टारगेट 160% रिट्रेसमेंट एक्सटेंशन 350 रुपीज, साढ़े तीन सौ रुपए का टारगेट निकल करके आ रहा है। अभी दो सौ तिरानवे पे ट्रेड हो रहा है। साढ़े तीन सौ रुपए का पहला टारगेट। दूसरा टारगेट 2.6 टाइम्स जिस जो टारगेट है वो है फिफ्टी फोर, माफ कीजिए five hundred and fifty rupees, five fifty rupees, पहले थ्री फिफ्टी बाद में फाइव फिफ्टी। तो ये दोनों ही जबरदस्त टारगेट निकल करके आ रहा है इंडो काउंट में। तो ये दोनों केमिक, दोनों textile stocks को दोस्तों आप जरूर से अपने नजर में रखिएगा। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आप मुझसे सहमत होंगे कि textile सेक्टर से ये दो स्टॉक काफ़ी लंबा चल सकता है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइए आपकी राय क्या है इन दोनों स्टॉक के बारे में। इनके अलावा आपकी नज़र में और कौन से textile stock है वो भी ज़रूर बताइएगा, और आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई textile stock है कितने प्रॉफिट में आप है मुझे ज़रूर लिख के बताइएगा। Video पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करके एनकरेज करिए, दोस्तों के साथ इस Video को ज़रूर शेयर कीजिएगा, उन्हें भी textile सेक्टर का अपडेट मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जैसे ही Video डालूं आपको तुरंत नोटिफाई हो जाए। उससे ज़्यादा सर्विस के लिए हमारा पेड मेंबरशिप डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए। वन सिक्सटी रुपीज़ पर मंथ में रोजाना दमदार कॉल्स मिलते हैं, और अगर आपको खुद से Technical Analysis सीखना है तो हमारे कोर्स को अवेल कर सकते हैं, India cheapest technical analysis course. Please check the description. Thanks for watching the video दोस्तों, आपसे अगले Video पे मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर।